नमस्कार आप देख रहे लाइफ 24 और मैं हूँ आपके साथ कृतिका सुर्यवन्शी लॉक्डाउन के बीच प्रधानमंत्री नरेन मोदी ने देश को एक बार फिर से संबोधित किया इस दौरान प्रधानमंत्री मोदी ने तीन मई तक लॉक्डाउन बढ़ाने का एलान किया संबोधन के दौरान प्रधानमंत्री नरेन मोदी ने जहां लॉक्डाउन के दौरान लोगों को होने वाली पीडा का जिक्र किया तो वहीं लॉक्डाउन को कुरोना के खिलाफ एक मात्र विकल्प पताया सोशल डिस्टंसिंग और लॉक्डाउन का बहुत बड़ा लाब देश को मिला है अगर सिर्फ आर्थिक दरस्टी से देखें तो ये महंगा जरूर लगता है बहुत बड़ी किमत चुकानी पड़ी है लेकिन भारत वासियों की जिन्दगी के आगे इसकी कोई तुलना नहीं हो सकती सीमीद संसाधनों के बीच भारत जिस मार्ग पर चला है उस मार्ग की चर्चा आज दुनिया भर में होना बहुत स्वाभाविक है देश की राज सरकारों ने भी स्थानिय स्वराज संस्ताओं की इकायों ने भी इसमें बहुत जिम्मेदारी के साथ काम किया है 2400 घंटे हर किसे ने अपना जीमा संभालने के लिए प्रयास गिया है और हालत को संभाला भी है लेकिन साथियों इन सब प्रयासों के बीच कोरोना जिस तरफ फैल रहा है उसने विश्व भरमें हेल्थ एक्सपर्स को और सरकारों को और जादा सतर कर दिया है भारत में भी कोरोना के खिलाप लड़ाई अब आगे कैसे बढ़े हम विजई कैसे हो हमारे हाँ नुक्सान कम से कम कैसे हो लोगों की दिक्कते कम कैसे करे इन बातों को लेकर राज्यों के साथ निरंतर चर्चाएं की है और इन सभी चर्चाओं मेंसे एक बात उभर करके आती है हर किसे का यही सुझावाता है नागरीकों की तरफ से भी यही सुझावाता है कि लोगडाउन को बढ़ाया जाए कई राज्यतों पहले से ही लोगडाउन को बढ़ाने का फैसला कर चुके हैं साथियों सारे सुझावों को ध्यान में रखते हुए यह तै किया गया है कि भारत में लोगडाउन को अब तीन मैं तक और बढ़ाना पड़ेगा याने तीन मैं तक हम सभी को हर देश्वासी को लोगडाउन में ही रहना होगा इस दौरान हमें अनुशाशन का उसी तरह पालन करना है जैसे हम करते आ रहे हैं मेरी सभी देश्वासियों से यह प्रार्थना है कि अब कोरोना को हमें किसी भी कीमत पर नएक शेत्रों में फैलने नहीं देना है राष्ट के नाम संबोधन के दौरान प्रधान मंत्री मोदी ने सम्विधान के शिल्पकार बाबा साहिब डॉक्टर भीम राव अंबेटकर को श्रद्धान जुली अर्पित की प्रधान मंत्री मोदी ने अपने संबोधन में कहा कि सम्विधान की प्रस्तावरा में जिस वी दा पीपल का जिक्र है देश की जनता ने एक जुट होकर दिखा दिया है कि हम लोग भारत के लोग का यही मतलब है हमारे सम्विधान में जिस वी दा पीपल अफ इंडिया वी दा पीपल अफ इंडिया की शक्ति की बाद कही गई है यही तो है वो बाबा साथ डॉक्टर भीम राव अंबेर्कर जी की जन्म जैंती पर हम भारत के लोगों की तरप से अपनी सामुहिक शक्ति का यह प्रदर्शन यह संकल्प बाबा साहब को सच्ची स्थ्धान्जली है बाबा साथ का जीवन हमें हर चुन्वती को अपनी संकल्प शक्ति और परिश्थ्रम के बल्बूते पर पार करने की निरंतर प्रेनना देता है मैं सभी देश वाशियों की तरप से बाबा साब को नमन करता हूं राष्ट के नाम संबोधन के अंत में प्रधानमंत्री नरेन मोदी ने देश की जनता से सहयों की अपिल की है प्रधानमंत्री नरेन मोदी ने कहा कि साथ बातों को लेकर मुझे आपका साथ चाहिए प्रधान मंत्री मोधी ने कहा हमें धैरे बनाए रखने की जरुरत है लॉकडाउन और सोशल डिस्टेंसिंग की लक्षमन रेखा का अगर पालन करें अगर आपका साथ मिला तो हम जरूर जीतेंगे इसी विश्वास के साथ मेरी बात समाप्त करने से पहले मैं आपका साथ बांग रहा हूँ साथ बातों में आपका साथ पहली बात अपने घर के बुजुर्गों का विशेश ध्यान रखे विशेश कर ऐसे व्यक्ति जीने पुरानी बिमारी हो उनकी हमें एक्स्ट्रा कैर करनी है उन्हें कोरणा से बहुत बचा कर रखना है दूसरी बात लॉकडाउन और सोशल डिस्टंसिंग की लक्षमन रेखा का पूरी तरह पालन करें गर में बने फेस कवर या मास्क का और वो भी गर में बने हुए उनका अनिवारिय रुपसे उपयोग करें तीसरी बात अपनी इम्मिनिटी बढ़ाने के लिए आयुष मंत्राले द्वारा जो निर्देश दिये गए हैं उसका घरम पालन करें गर्म पानी हैं काड़ा है इनका निरंतर सेवन करें चौथी बात कोरोना संक्रमन का फैलाव रोकने में मदद करने के लिए आरग्य सेतू मोबाइल एप जरूर डाउनलोड करें दूसरों को भी इस एप को डाउनलोड करने के लिए प्रेरित करें पाँचवी बात जितना हो सके उतने गरीब परिवार की देखरे करें उनके भोजन की आवशक्ता पूरी करें चठी बात आप अपने व्यवसाय अपने उद्योग में अपने साथ काम करें लोगों के प्रती संबेदना रखे किसी को नोकरी से न निकाले सात्वी बात देश के कोरोना योधावं हमारे डॉक्टर, नर्सेस, सभाई कर्मी, पुलीस कर्मी ऐसे सभी लोगों का हम सम्मान करें आदर पुर्वक उनका गव्रव करें साथ्यों इन साथ बातों में आपका साथ यह सब्तपदी विजय प्राप्त करने वाला यह काम है पूरी निष्टा के साथ तीन मई तक लोगडाउन के नियमों का पालन करें जहां है वहां रहें सुरक्षित रहें वयम राष्ट्रे जाग्रयाम हम सभी राष्ट्र को जीवन्त और जाग्रुद बनाये रखेंगे इसी कामना के साथ मैं अपनी बात समाप्त करता हूं आपको आपके परिवार को उत्तम स्वास की मंगल कामनाय करता हूं बहुत बहुत धन्यवाद अम बेटकर जहनती के मौके पर आप सभी को लाइफ 24 की तरफ से शुपकामनाय देखते रहें लाइफ 24 लाइफ देखते लाइफ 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 झाल झाल